studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली क्वार्टर टू जीडीपी का जो डेटा है वो रिलीज हुआ है और शॉकिंग बात यह है कि जितना एस्टिमेट किया जा रहा था कि भारत की जीडीपी होगी क्वार्टर टू में, उससे कहीं ज्यादा। जैसे कि आप देख सकते हो, जब मैं क्वार्टर टू की बात कर रहा हूं तो बेसिकली ये जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2023-24 का, और 2023 मतलब अप्रैल से लेकर 2024 मतलब मार्च तक ये जो पूरा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, इसका क्वार्टर टू, क्वार्टर टू का मतलब हुआ जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीन महीने में भारत की जीडीपी क्या रही है। एक्चुअली अगर आप देखोगे ना तो जो एस्टिमेट लगाया जा रहा था, किसी का कहना था कि 6.5% रहेगी, किसी का कहना था 6.7% रहेगी। In fact RBI, Reserve Bank of India का यह सोचना था कि भारत की जीडीपी ग्रोथ 6.5% के आसपास रहेगी, लेकिन आपको पता है वो कितना हुआ है? It is 7.6%। Just imagine ये कितना ज्यादा है एस्टिमेट से। ये आप देख सकते हो, India's quarter two GDP grows 7.6% versus 6.2% a year ago. Official data beats expectations. और इसी के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, देखेंगे जीडीपी में क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या आपको जानना चाहिए, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा दो तरह के बैचेस दिए जाते हैं। एक हो गया UPSC 2024 का जो प्रीलिम्स एग्जाम होगा उसके लिए स्पेसिफिक जो बैच है एसआईपी प्लस, ताकि आपका प्रीलिम्स क्रैक हो सके, वो आप ले सकते हो। या फिर जो फाउंडेशन बैच है जिसमें कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, that is prelims, mains, interview, सब कुछ आपको मिल जाएगा। सिर्फ आपको यूज करना है कोड ANKITLIVE हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर, या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर जब हम बात करते हैं ना जीडीपी की, तो ये डेटा रिलीज कौन करता है ये पहले आप देख लीजिए। अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स की वेबसाइट पर जाओगे तो यहां पर सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगा और आप देख सकते हो यहां पर हेडिंग है press note on estimates of GDP for second quarter. और जो मैं आपको बता रहा था ना, ये जो करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसका सेकेंड क्वार्टर मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीन महीने की हम जीडीपी की बात कर रहे हैं। और जीडीपी आप सबको पता है इसका मतलब होता है कितने वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज हमारे देश के अंदर प्रोड्यूस हुए। तो इन तीन महीने के अंदर उसकी वैल्यू क्या है, जितना भी प्रोड्यूस हुआ है उसका वैल्यू क्या है, उसी को हम जीडीपी कहते हैं। और ये रिलीज किया जाता है बाय नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो कि आता है ministry of statistics and programme implementation के अंदर, जो आपको पता होना चाहिए। चलिए अब हम जीडीपी की बात करेंगे। यहां पर यह बताया जा रहा है कि ये जो सेकेंड क्वार्टर था इसमें भारत की जीडीपी 7.6% ग्रो की है, जो कि अगर आप कंपेयर करोगे पिछले वाले आ, मतलब पिछले वाले साल के क्वार्टर टू से। अब देखिए यहां पर आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगा, ये आप देख सकते हो पिछले कई वर्षों का ये जीडीपी ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा होगा। और यहां पर कोविड में तो आपको पता ही है क्या हाल हुआ था, एकदम नेगेटिव में चले गए थे, फिर अचानक से ये ऊपर आया था। लेकिन यहां पर आप लास्ट में ध्यान दीजिए, जो क्वार्टर वन का जीडीपी था, ये आप देख रहे हो ना, ये था 7.8%, जो पिछला वाला क्वार्टर मतलब अप्रैल, मई और जून वाला जो क्वार्टर था क्वार्टर वन, उसका जीडीपी आया था 7.8 परसेंट। लेकिन हमें इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है, हमें ध्यान देना है क्वार्टर टू के ऊपर। मतलब इस साल का क्वार्टर टू का जीडीपी कितना है, लगभग 7.6 परसेंट। और हम इसको किससे कंपेयर करेंगे, इसको हमें कंपेयर करना चाहिए जो पिछले साल वाला क्वार्टर टू था, मतलब 2022 में जो जुलाई अगस्त सितंबर वाला था ना, उसमें हमारा जो जीडीपी का डेटा था वो था आपका 6.2 परसेंट। ये वाला जो आप देख रहे हो रेड डॉट मैंने डाला है 6.2 परसेंट। तो पिछले साल से अच्छा खासा आपको जंप देखने को मिल रहा है, 6.2 परसेंट से ये ज्यादा है, इस बार 7.6 परसेंट GDP growth rate हुई है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। और पिछला वाला क्वार्टर तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, क्वार्टर वन वाला ये था 7.8 परसेंट। अब यहां पर जो डेटा रिलीज किया गया है वो मैं आपको समझाता हूं। देखो जब मैं बात कर रहा था जीडीपी की, इसका मतलब मैंने आपको बोला ना कि कितने वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए। तो यहां पर जब जीडीपी का फॉर्मूला की बात करते हैं तो उसमें क्या क्या आता है, C plus I plus G plus N X, मतलब कि कंजम्पशन कितना हुआ है, प्राइवेट कंजम्पशन। हम और आप जब मार्केट जाते हैं, रेस्टोरेंट जाते हैं, हमने हम क्या डायरेक्टली सामान खरीदते हैं तो उसको प्राइवेट कंजम्पशन कहा जाता है। आई मतलब हो गया इन्वेस्टमेंट, जो जो इंडस्ट्रीज वगैरह होती हैं जो इन्वेस्टमेंट करती हैं, फिर गवर्नमेंट भी तो खर्चा करती है तो गवर्नमेंट का, और फिर नेट एक्सपोर्ट मतलब एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, इसकी क्या वैल्यू होती है। इन सभी को जब जोड़ दिया जाता है तो जीडीपी की वैल्यू आती है। तो आप यहां पर देख सकते हो ये बेसिकली रियल जीडीपी को दिखा रहा है। देखो जब मैं कह रहा हूं ना ये हमारी जीडीपी ग्रोथ है 7.6 परसेंट, इसका मतलब हुआ ये हम रियल जीडीपी की बात करें। रियल जीडीपी का मतलब ये हुआ इसका बेस ईयर प्राइस कौन सा है, वो है 2011-12। मतलब कि जो भी गुड्स है, जैसे आज के डेट में मोबाइल फोन प्रोड्यूस हुआ, उसका प्राइस 2011-12 में क्या था उसके हिसाब से हम कैलकुलेट करते हैं। वैसे ही मान लो आटा की बात करें, जो आटा होता है उस, अगर मान लो आज 50 किलो आटा प्रोड्यूस हुआ है तो वो आटा का प्राइस 2011-12 में क्या था उसके हिसाब से हम ये कैलकुलेट करते हैं। I hope कि आपको समझ आ रहा होगा। तो यहां पर आप देख सकते हो ये प्राइवेट कंजम्पशन जो सी की हम बात कर रहे थे, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर हो गया ये वाला, ये आपका इन्वेस्टमेंट वाला हो गया, यहां पर जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट वगैरह हो गए। तो ये अगर आप देखोगे ना जो 2022 में, यहां पर आप देख सकते हो 2022-23 वाला पिछला साल वाला जो क्वार्टर टू था, यहां पर हमने कितने वैल्यू के गुड्स प्रोड्यूस किए थे, ये था 38 लाख करोड़, 38.78 लाख करोड़, ठीक है। और इस बार कितना प्रोड्यूस हुआ है क्वार्टर टू का 2023-24 का, ये हुआ है 41 लाख करोड़। मतलब कि ये जंप कितना हुआ है, ये पिछले वाले क्वार्टर टू से इस बार जो जंप आ रहा है वो आ रहा है 7.6 परसेंट। और इस तरह से इसकी वैल्यू निकलती है कि हमारा इस बार क्वार्टर टू का जीडीपी ग्रोथ हुआ है 7.6 परसेंट। और ध्यान रखिएगा मैंने आपको क्या बोला, ये रियल जीडीपी की बात करें, क्योंकि मैं आपको अभी आगे नॉमिनल जीडीपी के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन यहां पर एक चीज जो मैं आपको स्टार्टिंग में कह रहा था कि इस बार का जो जीडीपी का नंबर आया है उसने सारे एस्टिमेट्स को बीट कर दिया है। यहां पर ज्यादातर जो एक्सपर्ट्स हैं, कुछ लोगों का कहना था 6.5 परसेंट होगा और कुछ लोग 7 परसेंट तक भी कह रहे थे कि भारत की जो क्वार्टर टू की जीडीपी है वो 7 परसेंट तक रह सकती है। खुद आरबीआई ने यहां पर 6.5 परसेंट का अनुमान लगाया था। देखो आरबीआई जैसी संस्था, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हो इस बार आया है कितना, 7.6%, जो कि काफी अच्छी बात है। अब हम आते हैं यहां पर नॉमिनल जीडीपी को लेकर। मैंने यहां पर आपको दिखाया दिस वाज रियल जीडीपी, जो हम दो हज़ार ग्यारह बारह के बेस प्राइस से निकालते हैं ना जीडीपी, उसको रियल जीडीपी कहते हैं। और जो इस साल करंट का जो प्राइस होता है उसके वैल्यू से निकालते हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ता रहता है। तो अब आज हम 2023 में हैं, तो ऑब्वियस सी बात है 2011 में जो मोबाइल फोन था वो आज के डेट में बहुत महंगा हो गया होगा, या फिर आटा जो था 2011 में वो आज के डेट में काफी महंगा हो गया होगा। इसलिए करंट का प्राइस आप देखोगे तो वैल्यू आपको ज्यादा मिलेगी। जैसे आप देख सकते हो क्वार्टर टू में नॉमिनल जीडीपी कितनी आई है, 71 लाख करोड़, और यहां पर कितना था, ये था 41 लाख करोड़। मतलब ये साफ दिखाता है ना, ये इन्फ्लेशन को दिखा रहा है। तो वही चीज है यहां पर कि नॉमिनल जीडीपी है 9.1%। तो ध्यान रखना है आपको, नॉमिनल जीडीपी क्वार्टर टू का आया है 9.1% और रियल जीडीपी जो है वो आया है आपका 7.6%। फिर इसके साथ साथ आपने अक्सर सुना होगा जीवीए के बारे में। जीवीए होता है that is gross value added. Basically क्या है ना, जो जीडीपी का डेटा है वो दिखाता है आपका डिमांड साइड को, क्योंकि यहां पर क्या है, कंजम्पशन, हम डिमांड कर रहे हैं ना, मार्केट में जाकर कोई चीज खरीदते हैं तो हम डिमांड करते हैं। वैसे इन्वेस्टमेंट भी होता है, इन्वेस्टमेंट भी किया जाता है, तो एक तरह से मान लो मशीनरी लगानी है, फैक्ट्री लगानी है, तो डिमांड करके ही तो वो सारी चीजें हो रही हैं। यहां पर गवर्नमेंट भी डिमांड करती है, एक्सपेंडिचर करती है, तो वो डिमांड साइड को दिखाता है। और जो जीवीए होता है ना, ग्रॉस वैल्यू एडेड, ये बेसिकली दिखाता है आपका सप्लाई साइड को। सप्लाई साइड मतलब एग्रीकल्चर में कितना प्रोड्यूस हुआ, माइनिंग में कितना हुआ, मैन्युफैक्चरिंग कितना हुआ, इलेक्ट्रिसिटी कितनी प्रोड्यूस हुई। वो साइड भी अगर आप देखोगे तो यहां पर जो जीवीए की आया है वो आया है आपका 41 लाख करोड़ के आसपास, और ये भी वैल्यू आप देखोगे जीवीए ये भी है 7.6%। मतलब जीडीपी भी क्वार्टर टू का 7.6% है और जीवीए भी इस बार 7.6% है। ये ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, थोड़ा बहुत अंतर हो जाता है। कई बार होता है कि मान, जैसे मान लो जीडीपी 7.6% आया, हो सकता था जीवीए 7.5% आ जाए, थोड़ा बहुत ही अंतर होता है। लेकिन ये चीज याद रखना, जीवीए सप्लाई साइड को दिखाता है। अब यहां पर अगर अलग अलग सेक्टर्स की बात करें, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया, मैन्युफैक्चरिंग में कितनी बढ़ोतरी हुई है, 13.9%, अच्छा खासा हुआ है। एग्रीकल्चर में काफी कम हुआ है, 1.2% हुआ है, जो कि अच्छी बात नहीं है। ट्रेड होटल्स की बात करें 4.3%, माइनिंग 10% से इंक्रीज हुआ है, finance real estate 6% increase हुआ है। उसी तरह से इंडस्ट्रीज भी आप देख सकते हो करीब 13%, services 5.8%, private finance consumption 3.1%, government का कंजम्पशन ये हो गया। तो यहां पर आपको एक चीज साफ साफ दिख रही होगी कि गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर काफी अच्छा खासा बढ़ा है, 12.3% बढ़ा है। और यही कारण है, अगर हम देखें कि अगर क्वेश्चन आता है कि यहां पर क्वार्टर टू में एक्सपेक्टेशन से ज्यादा कैसे यहां पर जीडीपी हुआ, मतलब जीडीपी बढ़ा 7.6% कैसे आया, उसका एक मेन कारण बताया जा रहा है कि सरकार ने जो अपना एक्सपेंडिचर बढ़ाया है, सरकार जो कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है रोड बनाने में, फ्लाईओवर्स बनाने में, उस पर काफी अच्छा खासा खर्च किया है। क्योंकि जैसे मान लो अगर सरकार डिमांड करती है, सरकार खर्च करती है, तो उसी से तो ऑटोमेटिकली फिर जीडीपी का भी नंबर बढ़ जाएगा ना, क्योंकि यहां पर डिमांड हो रहा है, कोयले का, अ, सीमेंट खर्चा हो रहा है, कोयला का खर्चा हो रहा है, तो इसी की वजह से जीडीपी में अच्छा खासा पिकअप आया है, क्योंकि गवर्नमेंट ने काफी ज्यादा एक्सपेंडिचर किया है। और इसके साथ साथ यहां पर जो कंजम्पशन है, मतलब जो प्राइवेट कंजम्पशन है, हमने भी ठीक ठाक कंजम्पशन किया है, ज्यादा डिमांड किया है, और ये सब कारण बताया जा रहा है जिसकी वजह से इस बार की क्वार्टर टू की जीडीपी 7.6% रही है। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बता दूं कि आज ही जो है कोर सेक्टर का जो डेटा है वो भी रिलीज किया गया। आपको पता है ना, 8 कोर इंडस्ट्रीज होती हैं, जैसे कोयला हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, ये भी इस बार काफी अच्छा खासा बढ़ा और 12.1% का इंक्रीज हुआ है कोर सेक्टर का, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब क्वेश्चन लास्ट में ये है कि आगे क्या होगा, मतलब कि रेस्ट ऑफ द ईयर जो क्वार्टर थ्री है, क्वार्टर फोर है, तो पूरा साल का प्रोजेक्शन क्या है। देखो यहां पर एक चीज आपको समझना है कि आगे आने वाला समय शायद उतना अच्छा ना हो। मतलब ये जो पिछला छह महीना गुजरा, अप्रैल से लेकर सितंबर, ये जो क्वार्टर वन और क्वार्टर टू, मतलब ये छह महीना गुजरा, इसमें ठीक ठाक भारत की जीडीपी के नंबर्स आ गए, लेकिन आगे आने वाले महीनों में ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है भारत के लिए। इसका मेन कारण है ग्लोबल ग्रोथ। ग्लोबली यहां पर स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। ग्लोबली हो सकता है यहां पर जो प्राइसेज हैं ऑयल वगैरह को लेकर और इस सबको लेकर थोड़ी सी चिंता है। फिर इसके साथ साथ एक्सपोर्ट को लेकर चिंता है कि भारत जो चीजें एक्सपोर्ट करता है उसमें स्लो डाउन हो सकता है, क्योंकि ग्लोबली उतना डिमांड नहीं है। भले ही भारत के अंदर डिमांड है, लेकिन ग्लोबली अगर डिमांड नहीं होगा तो हम चीजों को कैसे एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो ये एक मे, मेजर रीजन बताया जा रहा है जिसकी वजह से सेकेंड हाफ में थोड़ा सा स्लो डाउन देखने को मिल सकता है। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी लेटेस्ट डेटा था उसको आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, अभी मैंने कोर इंडस्ट्रीज की बात की, इनमें से कौन कौन सा जो है आपका कोर इंडस्ट्री का पार्ट नहीं है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।